एनडीए की जीत के बाद KC Tyagi का एक बड़ा बयान सामने आया है। KC Tyagi ने chirag paswan पर डायरेक्ट अटैक किया और कहा कि chirag paswan एनडीए के सबसे बड़े दुश्मन रहे हैं। चिराग खुद बर्बाद हुए और उन्हें भी बर्बाद कर दिया। KC Tyagi ने कहा कि बिहार एनडीए का मतलब नीतीश कुमार है। पीएम मोदी से लेकर जेपी नड्डा तक सबने यह साफ किया है कि नीतीश ही सीएम होंगे।
हमारे साथ जनता दल यूनाइटेड के नेता KC Tyagi साहब हैं। बिहार में एनडीए की सरकार जो है वो बनने जा रही है। 15 साल की एंटी इनकम्बेंसी के बावजूद नीतीश कुमार जो है वो अगले मुख्यमंत्री होंगे, क्योंकि ये बात बीजेपी की तरफ से भी साफ कर दी गई है कि सीटें ही भले ही जेडीयू की कम हो, लेकिन मुख्यमंत्री जो है वो नीतीश कुमार ही बने रहेंगे। रिजल्ट की शायद ऐसे रिजल्ट की उम्मीद आप भी नहीं कर रहे थे कि एक बार फिर से नीतीश कुमार जो है वो अपना टर्म दोहराएंगे बतौर मुख्यमंत्री।
नहीं, हमारे खिलाफ बड़ी साजिशें थी, हमारे अपने भी और पराए भी। सबका एजेंडा था नीतीश हटाओ, डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन चलाओ, करेक्टर एसेसिनेशन करो और 15 साल के कामों को नकारो और फिर बिहार को अंधेरे युग में ले जाओ। इसमें हमारे भी एक साथी ने काम किया और हमारे विरोधी भी लगे हुए थे और कोरोना का भी प्रकोप था, बाढ़ का भी प्रकोप था, लेकिन हमारे 15 साल के काम सब चीज़ों में भारी पड़े और अल्टीमेटली एनडीए की जीत हुई।
आप अपनों की बात करें, जाहिर तौर पर इशारा ljp की तरफ से है, क्योंकि chirag paswan ने अकेले चुनाव लड़ा तो काफ़ी कंफ्यूजिंग था। आपको लगता है वो भी एक नुकसान की वजह रहा कई सीटों पर?
श्री chirag paswan ने जिस निम्न स्तर पर जाकर के कैंपेन किया है, जिस निम्न स्तर पर जाकर के नीतीश जी के खिलाफ जिस भाषा का इस्तेमाल किया है, जो प्रधानमंत्री के और जब बीजेपी के नाम को लेकर के उन्होंने कलाबाजियां की हैं, उससे स्वयं तो वो खुद बर्बाद हुए ही और उसने हमें काफ़ी सीटों पर नुकसान पहुंचाने का काम किया। वो एनडीए के सबसे बड़े दुश्मन साबित हुए।
देखिए, बीजेपी क्योंकि अब सबसे बड़ी पार्टी वही है, आपके गठबंधन की बात करें, आपको क्योंकि इस तरह की आवाज़ जो है बीजेपी के काडर से आ रही है कि मुख्यमंत्री जो है वो उनकी तरफ से होना चाहिए, हालांकि बीजेपी की लीडरशिप की तरफ से साफ कर दिया गया है कि नरेंद्र नीतीश कुमार ही वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वो बने रहेंगे, लेकिन इस तरह की आवाज़ तो आ रही है वहाँ पर भी।
चुनाव के मौके पर चुनाव के नतीजों को लेकर के कई कार्यकर्ता उत्साहित रहते हैं। श्री जेपी नड्डा जो भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष हैं, एनडीए के और बीजेपी के जो सर्वोच्च नेता श्री नरेंद्र मोदी जी, पूरे चुनाव भर उन्होंने कैंपेन किया है कि सरकार बनेगी एनडीए की और उसके नेता नीतीश कुमार होंगे। बिहार एनडीए का मतलब नीतीश कुमार है और मोदी जी तो यहाँ तक कह गए कि नीतीश कुमार है तो संभव है, लिहाजा हम किसी की अफवाहखोरी पर यकीन ना करके मानकर चलते हैं कि नीतीश कुमार जी ही अगले मुख्यमंत्री हों।
तो KC Tyagi ने ljp पर जो सवाल उठाए हैं उसका जवाब chirag paswan से हम पूछेंगे, लेकिन थोड़ी सी देर के बाद वो हमारे साथ लाइव जुड़ने वाले हैं। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, जल्द वापस आएंगे। आप देखते रहिए IndiaTV।